नमस्का फेंट्स में नाम बबली और माँ पेपर है करमी आपका स्वागत है श्टार्ट कर रहा है यह अपना अध्याय नमबर हो जाएगा 60 इससे पहले 5 अध्याय सेकंड पेपर में हमने देख रखे हैं बीए 4 सेमिस्टर सेकंड पेपर जो होगा वो अपना कौन सा होगा उ हमने पूरा रखा है वह आपको एक ही प्लेइस्ट में दोनों की दो चीज़े मिल जाएंगी ठीक ना एक ही प्लेइस्ट में दोनों की दोनों आपको डाल लखे हैं तो स्टार्ट करते हैं आज के सेसन अध्धाय नंबर 6 की और और एपलीकेशन पे इसकी पीडियाफ सब कुछ करना पड़ जाएगा और जो एप नालोड करेंगे वह आपको फिर एप को दे जाएगा तो जो आपको अच्छा लगे वह आप यहां पर सकते हो ठीक है भी तो स्टार्ट करते हैं अपने सिसन के लिए तो बात करेंगे निमलिकित पढ़ टिपड़ी लिएगा जैसे अब को यहां पर दे देगा ठीक है वही तो इसको तुछा से ध्यान से देखते हुए कोशनों को सौप करना है कभी-कभी ऐसे तार पांस देगा कहएगा तो तीन पर ठीपी लिखो तो पांच उपर नहीं लिख रहा है मैं उनमें से तीन पर ठीपी लिखना है ठीक है श्ट कब हुआ था तो आपको के एक सितंबर कब हुआ था एक सितंबर 1949 में स्टार्ट होता है खत्म कब होता है यहीं पर लिखना है खत्म कब होता है तो आपको एक बढ़ा कर दो सितंबर कौन सा दो सितंबर 1949 में जापान आत्म सपर पकर दिता है अमेरिका के खलाब ठीक ना तो यह आपको देखने मिलेगा दो खतम हो जापा है यही पर आपको एक बहुत इंपोर्टेंट है USA कब सामेल हुआ सेकंड व्ल्डवार में तो आपको दहानकना है साथ अपरैल उननिस सो अपरैल उननिस सो एक तालिस में जो जापान होता है परल हर्ण करता है उसके दूसरे दिन आठ दिसंबर की वाते कौनसी आठ दिसंबर आठ दिसंबर 1941 को क्या होता है USA सामिल हो जाता है USA सामिल होता है सेकेंड वल्डवार में ठीक ना तो यह आपको छोटी-छोडी यह मिलम आते हैं जैसे की बात करें लिटल वॉआ हो गया फैट मैन हो तक ना और फैट मैं ठीक ना उसके बाद में कॉन सा योरिन सारे की आपको इसी बॉक्स मे लिख देना है चलो आगे हम देखते हों चलेंगे सेन के वारों में मगर आपको एक बॉक्स पहली मना जाना जो कि इस बॉक्स को देखे और आपको अच्छे नंबर मिल सकी ठीक है भी स्टार्ट करते हैं अपने के लिए तो बात करते हैं सेन के सथ ही घटनाओं का सिलसला प्रारंब क्या था जर्मन के यह से रर्क्सक्राइप और इसंपर Fitz Давай पॉंड का दस लाख दस लाख पॉंड का क्या लगाया गया इस पर जुर्माना लगाया गया कि आप भई जो फर्ष्ट वालडवार में जो हमारी हानी हुई है और देशों की तो जर्मनी क्या करेगा जर्मनी दस लाख पॉंड देगा तो यहां पर इसके उपर जुर्माने ल वुलंगन करता है क्यों क्यों अपनी सुतंता के लिए अपनी सुतंता के लिए उस जो संधी होती वुर्ण सुतंताइ करता है號, कैसे करता है पोलेंड जर्मनी आकरमण करता है black 149 और यही आकरमण husk बढ़र में बदल जाता है तो बात करें द्वारा पॉलेंड प्राक्रमण के साथ ही घटनाओं का सलसला सुरू हुआ जिसे दुतिये विस्द का ब्यापका अधर प्रदान किया जिसने बाद में चल कर धीरे धीरे क्या हुआ सेकंड वल्डवार में क्या हो गया ये डिवाड हो गया ठीकला चलो बात करते हैं आगे हम बात करें दुतिये विस्द बरसाय की संधी की कठोरता विस्द ब्यापी आर्थिक मंदी ताना साहराज साही इंग्लेंड की तुष्ठी करड की निती जो बात करें सकती संतुलन की गलवडी आदी जैसे मूल भूत कारों की समरब परिराम देखने को ये मिलता है अब यहाँ पर क्या क्या कहा गया उसको देखो बात कहते हैं बिस्विद बरसाय की संधी की कठोर बिस्वियापी आर्थिक मंदी मतलब जो संधी हुई थी बरसाय की संधी कब होते है तो 28 मतलब क्या होती बरसाय की संधी होती है अभी मैंने बताय था जेर्मनी पर economy economy मतलब आर्थिक आर्थिक दस लाक पॉंड का जुर्माना जर्मिप लगायता है जो उसको देने के लिए समर्थ नहीं था ठीक न और बात करते हैं जो ब्रिटेन की ताना साही थी ब्रिटेन की धमकी के कार ही आकर और जो रूस था ठीक न जापा इनकी धमकी के आदरमित्र धमकी में आकर जबरदस्ती इसका क्या बरसाय की संदी करवाई गई थी ठीक न और बात के राजनितिक इंग्लैंड की संस्तिकर जो इंग्लैंड ने जर्मनी को धमकी धी कि अगर तुम संदी नहीं करोगे तो सारे देश मिलकर मित्र राष्ट आप पर क्या करेंगे हमला कर तो इंग्लेंड के धंकिती तुष्टी करकी नहीं थी और बात करते हैं सस्तिकर सक्ति संतुलन एक लाख सेना सीमित कर दी गई जर्मनी की एक लाख सेना सीमित कर दी गई कि गरवड़ी आदी जैसे कुछ मूल भूत कारों का समनब परड़ाम देखने को मिलता है सेकंड श्च नहीं हो सका उस समय स्राष में यह आ सका यह बात यहां पर थी मगर भी जोbandry है जो साना आच उसकुर्दस स्धान जो अच्विध कर आया फाग अकि जर्मनी का जो 14 सिंद्द लेकन आया था गो ज़ो जर्मनी का जो 14 सिंद्धान लेकर आया था भुड्रो बिलसन था बुड्रो बिलसन 14 सिध्धांतों को लेकर जो आया था वो सिध्धांत बरसाय की संधीके नहीं रखे गए थे और इनी नार्क ने के सिध्धांत पर ही और जो इंग्लेंड की बात करते हैं इंग्लेंड की ताना साही के कारड ही और ये 14 सिद्धान बुडरो बिलसन के ना रखने के कारड ही क्या हुआ ये 2nd World War देखने को मिल जाता है सफल नहीं हुआ उस समय 14 सिद्धान था वो सफल नहीं हो पाया था बात कर संदे और सक्ति संतुल की राजनिती में कोई भी देश एक दूसरे से उपर विसबास करने के किसी भी हालत में नहीं थे उस समय 2nd World War था उस समय कोई भी देश एक दूसरे के उपर विसबास नहीं कर रहे थे जो कि हम 14 सिद्धान थिस धान्त बुडरो बिलसन का ला सके तो इसलिए सारे देश अलग-अलग उस समय थे तो बात करते हैं सयोग से यूरोपी राजनिती में इटली एव जर्मनी की जर्मनी में करमसा मुसोलनी और हिटलर क्योंकि आपको बता है इटली इट से किसे मारोगे इट से मारेंगे मुसे के लिए किसको इट से मारेंगे च इसको याद का लेंगे आप इटली का कौन था मुसोलिनी जर्मनी कौन था हिटलर जैसे ताना साके अधीन सत्ता इस्थापित होई थी बात करते हैं दुथी विस्द के बारे में एक धारणा प्रिचलित है यह की दुथी विसुद एक प्रती शोधात्मक की दुथा कैसा था प्रती सद्कॉ hahak यह दूसरे से प्रती शोधेला सहाते थे यह बात यहां पर देखना मिलेगी जिस प्रकार से जर्मनी क्या करता था जर्मनी पोलेंड बात करते हैं जर्मनी ने प्र आक्रम करते रूष allora fiveMr Amere характер तै उसाछी यह एक आस थे प्रताियम प्रती से लडाई-नह में कोई दो राय नहीं थी कि 1919 के पश्चात विविन यूरोपिय देशों में अधिका मैं तंत्र अस्तित्म में आए जो इस बात की पुष्टी करता है कि यह देश अपने अपमान का बदला लेने के लिए तयार थे क्योंकि जो देश उसमें जो मित्त धुरी राष्ट थे वो से दुतिय विशुद कैसा रहा अबश्य भावी हो गया मतलब संभव हो चुका था दूसरी विश्द होना बस आएकी संदी के बाद में ही ठीक ना तो यहां पर हमने देखा सेकंड वल्डवार पर ठिपड़ी थोड़ी सी ठीक ना तो यह आपको सारी बाते याद अखना है सेकंड वल्डवार की बारे में यह कैसे कैसे हुआ मुक्य काल क्या था क्योंकि जर्मनी क्या करता है जर्मनी पॉलेंड पर आकरम करता है जर्मनी पॉलेंड पर आकरम करता है क्यों करता है इसके बारे में सभी अभी हमने देखा क्योंकि जर्मनी पर दस लाख पॉंड का ज बिश्यत करेगै इसन बीज बंद्वर के बरसाइब की संद्धी में ही Personally क्या हो चुके थे दोतिय अभी स्इंध के बीज के बीज वह चुका था बर्शाइब संद्धी वह तवह चुकल था दिए यहां पर हमने करेखर की वे खती हो सेकन्ड व्ल्डवार के बारे में देखा ठीक है न जूरू अब जलते हैं किसके बारे में सेकेंड टैपकी और तो सेकेंड पर टिपड़े देखेंगे हम देखेंगे प्रतम विसुद एहम वर्साइकी संदी के बारे हैं प्रतम विसुद आपको सबको पताया कभी स्टार्ट हुआ था तो आपको गें 28 जुलाई 28 जुलाई 1914 में क्या हुआ था इस्टार्ट हुआ था 11 नवंबर 1908 खतम हुआ यूएसस में कब सामिल हुआ अमेरिका तो आपको गए अमेरिका सामिल हुआ था 6 अप्रेल 1917 में सामिल हुआ था अमेरिका ठीक ना तो इतनी वाते हैं आपको यहां से बेरी बेरी संदी दूतिय बिश्वद का एक प्रमक कार्ण यह है ये प्रमक कार नुग में ही नहीं ना तो कर दो दूतिय बिश्तय का था वह पहले बिश्वद में ही नहीं तो प्रतिज के लिए युद्ध बिराम संदी हुआ करते थी क्योंकि 20 बरसों के लिए युद्ध बिराम संदी हुआ करती थी 20 बरस के बाद 19 के बाद 49 में तो 20 बरसों के लिए एक प्रकास से संदी हो जाती है जो आपकी बरसायकी संदी कब हुई थी तो बरसायकी संदी आप ध्यान लखना है बरसायकी संदी होती है प्रतम विसुद शंभवता दोनों पच्चों की आकांच्छाओं को पूर नहीं कर सकता था अता इन इन अर्मानों को पूर्ती है तु दुतिये विसुद हुआ बात करेंगे बरसाइकी संदी पर वी दुतिये विसुद के समान समाप तो होने के पर शात 1919 इसमी में जर्मनी के साथ बरसाइकी संदी हो गई किसकी जर्मनी के साथ क्या होने लगी बरसाइकी संदी हमने पहले देखी रखा है ठीक ना बरसाइकी संदी 1909 में बरसाइकी संदी होती है जर्मनी के साथ बात करते हैं संदी हो गई जर्मनी के की भावना के अतंत कठोर ब्याभार किया गया जर्मनी के साथ प्रतिशोद की भावना को उजागर करने के लिए एक प्रकास से प्रतिशोद निकालने के लिए ठीक ना उस पर क्या लगाए गए जर्मनी के साथ प्रतिशोद की भावना को अतंत कठोर ब्याभार किया गया जर उपर सेना निशित कर दी गई मैंने बताया एक लाख और बात करते हैं शुमाना दस लाक मेरंड का जुर्माना इसको पर लगाया गया तो इस ब्रकास है यहां पर क्या हुआ जर्मनी की रीड तूडती हुई देखने को मिलती है तो बात करें इस संधी के दौरा जर्मनी को अ अपना अधिकार प्रिश्थ कर दिया, और बात करते हैं, और खामानों को मितर राश्टोन ने परस पर बित्रित कर लिया, जो खाने हुआ करती थी जर्मनी की, उन पर अधिकार किसका हुचुका था? मित्र राष्टों का हो चुका था वातरे जर्मनी पर युद्ध हरजाना भी इतना अधिक किया गया क्योंकि दस लाख पॉंड का जुर्माना यहां पर लगाया गया इतना यादा जुर्माना इस पर लगाया गया इस प्रिकार मित्र राष्टो दोरा दूर दर्शिता का प्रदर्शन करती हुई जर्मनी के साथ की गई इस संधी ने जर्मनी को इस भंग करने इसे होगा इसे भंग करने पर एवं मित्र राष्टो से प्रतिसोद लेने के लिए बात दे कर दिया था क्योंकि सेकेर जुस भरसा की संदी थी वो एक प्रिकास से जर्मनी के लिए कैसी थी एक काटे के समान चुब रही थी बात करते हैं इसी कार दुतिये बिशुद को प्रती सुदातम के उद्ध कहा जाता है तो दुतिये बिशुद को प्रती सुदातम के उद्ध इसी लिए कहत पर अधिम से और उसके ब्रकार पर्वारी तो इस वाए से जर्मनी ने अपना समझा फिर ठीक न चालाओ आगे बढ़ते हैं आपको कहा में लेगी पीड़ाफ पिलेगी आपको साइट पर जाकर मिल जाएगी वही पर आपको app भी मिल जाएंगे सारी बुकों के PDF एक साथ डालोड कर सकते हो यहां से यह भी आपको मिल जाएंगे और app आपको विल्कुल free app course मिल जाएंगे कैसे विल्कुल free app course वो भी आपको site की ही बटरम पर मिल जाएंगे तो दोनों मैंसे आप कुछ भी ढालोड रहाँ पर कर सकते हो ठीके ना चलो तो चलते हैं second question की ओर तो हम देखेंगे दुतिये विश्वदिकी प्रमो घटनाओं पर पिरकाश डाले करते हैं तो बात करेंगे दुतिये विश्वदिक के समय की प्रमो घटनाओं ने में लिकिती बात करेंगे पोलेंड पर आक रमन क्यूंकि जर्मानी ने किस प्राक्रम किया था तो जर्मनी एबम रूस के मद्द्ध पॉलेंड को आपस में बाट लेना तुकि आपको सबको पता है जर्मनी और रूस मिलकर इस समय जर्मनी और रूस के मिलकर क्या करते हैं पॉलेंड को आपस में बाट लिने संबंदी समझोते के फ्लसुरूप एक स्टमबर 1949 को जर्मनी सेना ने प्रती गती से पोलेंड पर आक्रमन कर दिया तो बाब कोगे एक स्टमबर 1949 से सेकेंड विल्ड वार स्टार्ट होता है और इसी दिन क्या करता है जर्मनी पोलेंड पर आक्रमन कर देता है बात करेंगे 27 सितमबर तक पोलेंड ने जर्मनी के स पोलेंड को जूट कर जूट कर जर्मनी और रूस ने क्या कर लिया इसको आदा आदा कर लिया बाट लिया अब बात करेंगे रूसी प्रसार क्योंकि रूस जो था अपना छित पल उसमें बिस्तार करना चाहता था तो रूसी प्रसार के बारें देखते हैं अपनी सुरक्षा ह देख तक ट्रह ने तो इस टोनिया लाटीरिया लितुवानिया और आपका ने आपर आकर ना भाग में आपके oops न बहुरक लगों में तो रूस के नो डो ट्रक्ड़े होते हैं एक बटा चार भाग टुक्ड़ा होता तो न रूस का रूस का होता है एक वह जा चार टकड़ा तो एक होता है इसमें बहुत सारे जाता जाता है बाकिए एक फिस्टाइब होता है वो एक हिस्सा बढ़ जाता है किसमें जैसे बात करें अभी जिलेंस्की प्राक्र्मकर रहा रूस वह भी रूस का चैतर हुआ करना चाहता था इस संबंध में से तमबर अक्टूबर 1949 में इन बाल्टिक देसों इने बाल्टिक देस कहते हैं यो भी हनकना बाल्टिक देस किसे कहते हैं जो रूस से अलग हुए हैं जो रूस का एक बटा चार टुकडा था जो एक टुकडा हुआ है जो एक बटा चार टुकडा है उसी को हम क्या करते हैं बाल्टिक सागर कहते हैं पारस पर एक सहयोग कि हम आपका सहयोग करेंगे आप अपनी सेना हमारे चितर में आप ला सकते हो यह संधी यहाँ पर देखने को मिल जाती है इस संधी के पलसुरूप सोबिय संग को इन तीनों राष्ट्यों में सेना रखने की अनुवति मिल गई देखो सेना रखने की स्कृति है उसको हम बचाए रखने का और जो अपना जो तुमारा जो भी तुमारा अस्तित्व है उसको बना रखने की पूरी क्या करते है असवासन देते हैं तो यह यहां पर उनके बाल्टिक साथ बाल्टिक देशों के लिए कहा गया चलो बरते हैं अगले की और आम कैसे आप करोगे यहां पर नार्वे में देखो रा मिलेगा डैनमार्क में रा मिलेगा जर्मनी में रा मिलेगा तीनों याद हो गए अरे नार्वे में रा मिलेगा डैनमार्क में रा मिलेगा जर्मनी में रा मिलेगा तो तीनों मिल गया है इसका मतब नार्वे और डैनमार् सभुलता ब्रीटेन और फ्रान्स पर आक्रमण करने के लिए नारबे क्योंकि जर्मनी छुपकर उनकी बात यहां पर चलती होगी तो बात करते हैं समस्या यह थी कि इन सभी तक परंपरादत रूप से यह देश तटफत रहते थे मतलब उन पर आधारित थे बात किरेंगे हिटलर ने अपनी सूजबूज का परिचय देते हुए हिटलर कहा था जर्मनी का पहली पर चुके हम तो आपको गें अपरेल 1940 में नार्वे एम डैनमार्क पर आक्रम कर दिया अनंता नार्वे डैनमार्क नास्ती सरकार सत्ता सीन होई जो वहां की सरकार हुआ करती थी वो सत्ता सीन हो गई और यहाँ पर किसका अधिकार हो चुका था यहाँ पर जर्मनी का अधिकार हो चुका था किसका जर्मनी का अधिकार हो चुका था अब बात करतें अगले कार ब ने तीनों देश की ठाख पर हीट्लर ने इन तीनों की सहाईता पहुंचने पहुंचाने का आरोप लगाया जो यह इन पर फ्रांस और यतवलेंगे ज़ो आ पतीन हिए पर वह देशों के लिए उञ्ण अंतर्मती ही दुर्तटगती से इन पर आक्रमण कर इन्हें बिजित कर लिया गया मतलब इन पर किया एन्हों तुरुश्य जहांसा दिया गया कि आप जो देश हो जर्मनी और फ्रांस पर एंगलेंड और प्रांस के अंडर में हो और वहां की जो सेना है भूं आपकी ससाइःता करती है तो यह आरोप से लगा गया और वहां की लोग इस आरोप को समयाने में लगे तक्थ्या किया हिटलर ने जो तुम्हारे वेश्वा करते थे कौन से अभी हमने देखा था जो पर फ्रांस का पतंदेखने को मिलेगा तो जून 1940 की बात है 1940 को जर्मनी एम इटली ने फ्रांस पर आकरमण कर दिया फलता फ्रांसिस्था ने इन दो संयुक्त एम आकरमण के दबाब में आतम समरपड कर दिया क्योंकि यह जो था वो सत्ता के दबाब में था बहां की जंता उ आकरसो तो चुकी थी तो इसलिए क्या होता है वो अपना जर्मनी के हिटल के तहत क्या काता है आतम समरपड कर देता है इसकी पैड़ाव इसकी पैडिती यह हुई की की नाजी सेना को स्वेडिया लेंड के उत्तर पश्मी फ्रांस के संपूर भूभाग पर नेंतर जीत लिए अब फ्रांस भीज़ दिया अब क्या बचा अब बचा सिर्फ इंग्लेंड या फिर बिटेन बचा तो बिटेन पर जर्मनी का आकर्मन अब होगा ठेके ना तो आखोगे फ्रांस के आतम समरपड के परश्चात स्वाभाविक रूप से बिटेन की कटनाया बढ़ चुकी थी इसका कार यह तो यह एक यह था कि संपूल फ्रांस से सी युद्ध समगरी जर्मनी के हाथ में आ चुकी है क्योंकि बहां की जो युद्ध समगरी थी बुजर्मनी के हाथों में आ चुकी है एमम इस युद्ध समगरी का प्रियोग बिटेन के बुरुद होने की स भावना बढ़ रही है साथ ही अमेरिका भी यूओ पीए त्रटस्ते देरों देशों पर जर्मनी के आकरमर से संकित हो चुका है और ता इस वह की इस्तुति में अमेरिका ने बेटेन की सहायता देनी शुरू कर दी क्योंकि अमेरिका क्या करता था अमेरिका अपने आपको कंजोर नहीं होने चाहता तो अमेरिका ने क्या किया आप अमेरिका ने अपनी सेना कहां पर भीजना श्टार्ट कर दी बीटेन में भीजना श्टार्ट कर दी ठीक है तो बात करते हैं नई यूरोपिय विवस्ता अब क्या देखेंगे नई यूरोपि के साथ क्या करते हैं इस समझोते की मूल बातें यह थी कि इन तीनों ने अपने अपने छेत्रों के एक दूसरे को प्रभूत स्विकार कर ले थी यही वश्था यूरोप की नई वस्था के नाम से प्रिसिद्ध है बात करेंगे कालांतर में इन वस्था की इन वस्था को बुलगारिया रोमानिया और बात करते हैं यूगोसलाविया को भी मानने है तू बाद अंत्ता हिटलर ने यूनान की जो यूनान को बिजित कर जर्मन सामराज में सामिल कर लिया गया जो हिटलर ने जो यूनान हुआ करता था इसे मिस्र कहते हैं इसको सोरी यूनान नहीं यूनान हाँ यूनान मिस्र को यह थे हैं तो यूनान को बिजट कर जर्मनी सामराद में सामिल कर लिया आता हम यह कह सकते हैं कि हिटलर एवम मुसोलनी की आक्रमत्ता जापान की समराज ब आधी प्रबर्ती आधी के परणाम सुरूप दुत्य विशुद्ध का प्रारंब एक स्टंबर 1949 को हुआ जिसकी समाथ्ती दो स्टंबर 1945 को जापान के आत्म समर्पड के साथ देखने को मिलती है वह एक भेंकर युद्ध था जिसमें पहली बार परमरुम का प्रयोग किया गय होता है कि 6 स्टंबर 6 अगस्ट को होता एक सफ्ट यह कहां पर गुरा गयाता यह कहां पर गरा गया था और यह जाली बाते क्या है आपको कौन साही कहां गराए गया कौन सा अभम था जगह पर गढ़ा गया था ठीक ना और इस ने समर पड़ कर दिया कि कपर दिया दोस्त नमबर सेकेंड देख लिया और हम देखेंगे कोशन नंबर ठीक ना दुतिये बिस्वदिके काड़ों का बढ़न कीजेगा तो यह आप इतना लिख लेंगे अपनी कॉपी पर ठीक है ना चलो इस्टार्ट करते हैं अगले की हो तो उत्त्र दुतिये बिस्वदिके कारण के बारें बात कर लेते हैं तो बात करते हैं उन्निस सो ऑन्तालिस से उन्निस सो पैंतालिस इच्भी तक चला था एक से लेकर ने कर मनाया था भूरोब लिसंग के चोदा सद्धाइन जो लेकर आये थे वह यहां पर दुरबल रहे बात करेंगे संयोक्त राष्ट संकी निरवलता प्रतम विसुदिके पश्चात पार्सप्रेक्स मस्याओं की सांति पूर्ण से सुल्जाने में उद्देश में एक अंतराष्टी संस्था संस्था राष्ट संकी स्थापना की गई थी किन्तु राष्ट संग अपने उद्देश में सफल ना प्राप्त कर सका अनेक राष्ट राष्ट संग में पिरतक हो गए और पिरतक में दूर हो चुके थे उन्होंने अपने प्रस्ताबों को अस्विकार कर दिया किन्तु संग से सुरच्छा प्राप्त करने का विश्वास प्राप्त हो गया अन्निकों तो प्राप्त में कुछ देशों को प्राप्त नहीं था तो वहीं यहां पर सेकेंड वल्डवार का बनता है काड़ बनता है अगले वरते हैं सामराजवाद की बात करते हैं तो बात करेंगे पिर बरसाय संधी का बिरोध करते हुए जनसंख्या को बसाने के लिए उपने बेस स्थापित करने के लिए प्रतर स्टील हो गए बात करेंगे जापान भी समराजबादे निती का समर्तक था तथा अपनी प्रष्ट चीन पर लगी थी उसकी जो द्रश्टी थी वो किस पर चीन पर लगी हुई थी इन देसों को समराजबादे निती इंग्लेंड फ्रांस के हितनों से टकरा रही थी आता यूद्ध होना आवरसिक्ता क्योंकि उन्हें अपने समराजबादी का मतलब यह है कि अपने सामराज का बिस्तार करने की निती जैसे पहले राजाओ में हुआ करती थी ये भी एक कार्ण था बात करेंगे कि आने के बाद कौँ सा शेयने के बाद के बारे में देख लेते हैं बात करते हैं सैने के बाद निती ठेक ना तो 1919 की बरसाय की संदीज के दूसरा जर्मनी के निरवल बनाने के उद्देश के उसका निसस्तिकर कर दिया गया इसके परश्यात भी फ्रांस का जर्मनी के प्रती भै कमना हो सका जर्मनी के साथ बरसाय की संदी की गई और बात करते हैं इसकी सैनिक एक लाग तक सीमित कर दी गई फिर भी फ्रांस का जर्मनी के प्रती जो भै हुआ करता था वो नहीं निकला अताबै सैनिक त्यारी करता ही रहा 1933 इस भी में हिटलर सक्ती में आया हिटलर कहा आता है जर्मिनी के अंदर आता है और हिटलर ने बरसाय की संदी को अभेलना करने अपनी सैनिक सक्ती में बद्धी करना प्रारम कर दिया ठीक है ना दलबंदी की बात कर लेते हैं पिरतम विशुद से पूर्व यूरोप दो सैनिक खैमों तरदल और कैसा एक ऐसे थे धूरी राष्ट और तर राष्ट जैसे कहांगे तरदल और तर मैत्री में विश्वास विभक्त हो गया था इसी प्रकार दुतिये विशुद के पूर्व ही यूरोप दो भागों भ्यक्त हो चुका था दो तिये विशुद में एक ओर जर्मनी इटली और जापान थे तो दूसर धूरी राष्ट की ओर सकतियां करते थे एक ओर जर्मनी इटली और जापान थे जिन्हें धूरी सकतियां कहते थे जिन्हें कहते थे धूरी सकतियां तो दूरी सक्तियां बरसाए संदी की व्रोधी थी और दूरी और बात करते हैं अधी नायकबाद की समर्थक थी दूसरी और मित्र राष्टों में कौन फ्रांस पोलेंड हो गया है ना बात करेंगे मित्र राष्टों के देखी बात करें मित्र राष्टों फ्रांस हो गया पोलें के कुछ समय पश्यात इंग्लेंड मित्र राश्टों की और धुरी और जो रूस हुआ करता था क्योंकि इंग्लेंड कहां पहुंच गया इंग्लेंड पहुंच चुका था मित्र राश्टों की और जो रूस था वो रूस पहुंच चुका था धुरी सक्तियों की और से हो गया युद्ध काल में जर्मनी द्वारा तो धान रकना रूस कहा था रूस था धुरी तो रा से रा और रा से धुरी ठीक ना चलो बात करेंगे रूस धुरी सक्तियों की ओर हो गया युद्धकाल में जर्मनी द्वारा रूस पर आक्रमर करने जर्मनी ने किस पर रूस पर आक्रमर करने रूस पर आक्रमर करने के लिए जाने से रूस की मित्र राष्टों की ओर हो गया को कि रूस पहले थू दलिस्टों अर्व राष्ठों के राचा कर दिया तो यह क्या था साथ दिसम्वर की वाद थी ये 7 दिसम्मर 1941 को क्या कर दिया अमेरिका ने जो अमेरिक याप था वह अमिरिका की एक-सनों से हवाइड आ था जुसे कहते है पर्ल हारवर पर्ल हार पर inappropriate घा यह जो जाप तानसाका उदय के वारे में किसके ? तानसाके उदय के वारे में यहाँ पर हम देखेंगे तो बात करते हैं तानसाका उदय तो बात कóc नेता हिटलर सक्ति में आया जर्मनी का कौन बना फिर हिटलर बन चुका था बात करेंगे इसका प्रम्यक उद्देश बरसाय संधी की अवहिलना करके जर्मनी के खाये खोए हुए सम्मान को पुना अर्जित करना था जो जर्मनी ने सम्मान कोया है उसको पुना क्या करना था हिटलर का काम था बापस करना बात करेंगे अपने उद्धिस की पूर्टी हे तू उसने सेने की सक्थी की को बढ़ाया बह आउस्ट्रिया और चेगररा चेक押 चको स्लावाकिया पर आधिकार कर लिया क्योंकि उसने किस पर अपनी सक्थी को जर्मनी ने जो हेटलर था उसने इंप्रूब किया और का था इटली में फ्रांस बारी की स्थापना करने में सफल हुआ था इटली का बिचार था कि ये पी उसने मित्र राष्ट्यों को प्रतम विसुद में सहयोग दिया था पि उसे उचित इनाम नहीं दिया गया अता यह मित राष्ट्यो और बरसाय की संदी का बिरोधी हो गया था कौन आप गे मुसुलनी जो इटली का होगा इटली का था वो भी क्या हो चुका था बिरोधी हो चुका था बरसाय की संदी का ठीक ना बिरोध हो गया था उपने बेस इस्थापने के ती और सीग्र ही जनरल फ्रेंको नामक विक्ति ने इटली और जर्मनी का सहीयोग से गरतंत सासक में बिर्द बिद्रो किया और बात करते हैं और अपने उद्देश में सपलता प्राप्त की ठीक ना चौलो बात करते हैं इस प्रिकार बिभिने देशों में ताना सहाव का उद जो अपनी अपनी जो भी भूगोले कि सती थी उसको परिबरतन कर रहे थे बढ़ाना चाहते थे तो यह भी क्या था सेकेंड वर्डवार का एक रड़ बन जाता है ठीक ना चलो अगले लेकिंगे दो बिचार धानाओं का संगर्स कौन सी दो बिचार धानाों के संगर्स के कहले में कौन का से अधर और धुरी राष्न बात करते है दुती भीस द् внे पूर्व में दो प्रकार की बिचार धानाया पिछल Ladrie करते मतलब इनके लिए अपने बिस्तार करना एक प्रकार से नहीं था मतलब यह सीमी ते रहना चाहते थे मगर और जो देश पे वो अपने आपको प्रचार करना चाहते थे जैसे बात करेंगे इंग्लाइंड फ्रांस और कौन सा अमेरिका जो मित्र राष्ट हुआ करते थे इनमें क्या थी इनमें जो थी वो जन्त अंतात्मक विचार धारा एक एक अंतात्मक जन्तात्मक विचार ध थी इंग्लेंड फ्रांस और अमेरिका में प्रिशती जब कि जर्मनी जापान और जर्मनी जापान में एकात आत्म बिचार धारा के समर्तक थे सीग्र ही इन दोनों बिचार धाराओं के समर्तक थे कह सकते हैं सीग्र ही इन दोनों बिचार धाराओं के समर्तक थे ठीक ना निश्यत ही था किन्तु एक मात रास्ता युद्ध ही था इटली के ताना सा मुसोलनी ने एक बार कहा था दोनों बचाद हानाओं के संघस में समझोता होना असंभव है इस संघस के काड या हम रहेंगे अत्वा बेही रहेंगे तो ये भी एक काड यहाँ पर देख में आता है सेकंड वल्डवार का बात करेंगे राष्टी समाजबाद राष्टी समाजबाद की बात कर लेते हैं तो बात करेंगे जर्मनी में इस प्रकार की भावना जाग्यत हो गई कि वे युद्ध आ रहे हैं कैसे हैं वे युद्ध आ रहे हैं अता मनुस्यों में स्रेष्ट होने क के काड़ उन्हें ही सासन करने का अधिकार प्राप्त था मतलब जर्मनी के लोग क्या चाहते थे कि हम युद्ध आ रहे हैं मतलब हमें युद्ध आता है हम और उसे बहुत सकती साली है और पूरे विस्पर पूरे यूरोप पर हमारा ही अधिकार होना चाहिए तो इस प्रकास जर्मनी का एक या अधिक रही प्रकास यह उसके अंदर कैसी थी अपमान जनिक निती थी बात करते हैं यह राष्ट्य समाजबाज की भावना भविस्थ में अतिन्त हानी कारक प्रमार्यत हुई फिर्तम विस्वधिक पशा जर्मनी की जर्मनी को बिविन्भागों में अधिक हो गए थे बात करेंगे ऐस्टिया चेकोसवाकिया और पॉलेंड में रहने बाले जर्मनों के काल अत्यंत गंभीर समस्या उत्पन हो गई हिटलर विद्धेसों में रहने वाले जर्मनी जर्मनों का जर्मनी से मिलाना चाहता था जो बिदेश में जर्मनी रहती थे उनको जर्मन में मिलाना चाहता था जर्मनी ने इन उद्देश की पूर्ती के लिए सकती का सहरा लिया फ्रांस एम इंग्लेंड में तुष्टी करड़ की निती के इस्थान पर यदि इसी समस्या जयर्मनी को अुष्ट्या और अथिकार करने से रोका होता तो सम्भथता तो दृतिविश्द ना होता कiosis कि जयर्मनी उथा जयर्मन बहुत देसों में रहते थे इदर उदर जयर्मन क्या झा था देसों को जी चुका था कुछ लोग वहीं पर सिमित हो चुके थे तो इस बैसे आस पास के जो भी देश थे उसमें जर्मन का अधिकार होना क्या था हिटलर क्या था उसे मानता था कि बहाँ पर जर्मन लोग रहते हैं तो बहुत सुख्षित नहीं है तो बहा पर हमारा अदिकार होना चाहिए ये भी एक ताना सहा देखने को मिल जाता है ठीला चलो करने कारण मित्र राष्टों के पास पर एक जहगलों का होना लाजमी था बात करते हैं इंग्लेंड और अमेरिका जर्मनी के प्रती उदारता का ब्याभार करना चाहते थे इंग्लेंड और जो अमेरिका थी वो जर्मनी के प्रती उदारता का प्रभार करना चाहते थे क्योंक रूस के सामवाद के प्रती अतिन्त सक्ती था और रूस के सामवाद को रोकने के लिए जर्मनी का उत्थान आवश्यक था इंग्लेंड यूरोप के जगडों में पुना जगडा नहीं चाहता था इस प्रकार मित्र राष्टों के परस्परमत में ताना साहा ने लाव उठाया जो भाके ताना साते उनने लाव उठाया हिटर ने आउस्ट्रिया को अपने अधिकार कर लिया और इंग्लेंड ने फिर भी कोई ठोस कारवाही ना की ताना साही की आकांचात्मक मित्र राष्ट्यों की तुष्टी कर्ड की निती ने निती से बरती गई अता युद्ध होना निश्य तो चुका था यहाँ पर अगर इटली सोरी इंग्लेंड और फ्रांस अगर चाहते क्योंकि इंग्लेंड ने पहले ही जर्मनी के करा जो जर्मनी ता उसके अंतर्गत बीज बोच चुके थे युद्ध के सेकंड क्योंकि बरसाई की संदीक अनुसारी क्योंकि जर्मनी को एक बहुत बड़ा बोजलाद दिया था और उस पर लिसेना भी सीमित कर दी गई थी तो इस बज़े से युद्ध होना तो संभव ही था तो यहाँ पर हमने देखा त्री कोश्चन जिसमें हमने देखे दुतिय विस्दिके कारण अगर सारे की सारे आपको समझ में आए हैं तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं आए हैं तो अभी एक बार वीडियो को आप और देखेंगे जो कि आपको अच्छी प्रिकास समझ में आ जाएं ठीक ना चलो अब हम देखेंगे दुतिय विस्दिके के परणामों की बेचना कीजिए अब तक हमने देखे कारण अब हम देखेंगे परणाम कोंसे अब हम देखेंगे किसके बारे में सेकंड वल्डवार के क्या-क्या परणाम रहे ठीक ना तो बात करें कोशन निमबर फोर दुतिय विस्दिके परणामों की बेचना कीजिए अत्वा दुतिय विस्दिके तो बात करते हैं यह सारे की सारे आपको कहां मिलेंगे यह आपको मिलेंगे हमारी साइट www.paperhacker.in बहाँ पर आपको जाना है डानलोड कर लेना है ठीक ना एक फ्री मिलेगा पीडे पे कुछ नहीं कुछ प्रेकर न पढ़ चाले तो जैसा आपको अच्छा लगे वैसे आप पर सकते हो दोने प्रकास से आपको अपर लब दे हैं ठीक है चलो नेक्स्ट कुस्ट को देखेंगे आपको परिणाम देखना है सेकंड वर्डवार के बात करते हैं उत्तर दुतिये विस्ट के परिणाम के बारे में तो दुतिये विस्वद लगबग 6 बरसों तक रड़ा गया आपको सबको पता है एक सितंबर 1949 से लेकर 21 सितंबर 1949 से लेकर 2 सितंबर 1945 तक चला था ठीक है ना तो बात कहते हैं 6 बरसों तरड़ा गया यह युद्ध मानव इतिहास का सबसे भयानक और बिनास का युद्ध था जिसने संपूर विस्व को प्रभुत प्रभावित किया था इसके प्रभाव इतने ब्यापत थे कि विस्व इतिहास में एक युग का ही अंत हो जाते था ठीक है ना बात करते हैं और एक नए युग का प्रारंब हुआ क्योंकि इसमें बहुत भेंकर प्रड़ाम देखेने को मेरे थे परन्तु इस नूतन युग में भैचंता अनिशिता और तनास की इस थी पूरवथ ही बनी रही संचेप में सैकेंड वल्डवार के पर डामों की इनमनवत जो परड़ाम है उनकी और इंगित करती इसमें बहुत वहंकर युदु देखने कौने को मिलेry दो परवारों बंभ गराय गये उनने और चोटे छोटे छोटे बंभो की तो सि युद्रांत देशों की चटी दूतिय अबेशद में भाग लेने वाले देसों की ृधी उठानी पडी सर्मेदिक चटी रूस को इठानी पड़ी थी तैस सबसे जा घाती जो हुई थी वह की सको रूस को रही थी ? स्टाइलिन गांड के युद में मारे गए रूसी नांगरिकों की संक्यातो संपूर युद में मारे गए नांगरिकों के बरावर ही थी रूस में इतने लोग मारे गए थे जो संपूर विस्व के अने के देशों मारे गए थे इसका सबसे बड़ा काड़ यह था कि पश्मी मित्रों ने 1944 इसमी तक धुरी राष्टों के बिरोध में कोई दूसरा मोर्चा नहीं खोला था अनली जो धुरी राष्टे थे वो किस पर रूस पर ही आक्रम करना चाहते थे अता जर्मनी के प्रभा को रूसी मोर्चो को ही सहना पड़ा था बात करते हैं युदिक एदिम में रूस को एक खरब 20 करो डॉलर की संपत्ती का नुकसान उठाना पड़ा उसने 17,000 नगर नश्ट हो चुके थे 70,000,000 नागर काल अबकलित हो चुके थे मारे गए थे और यहां से भाग गए थे कुछ बात करें ब्रिटेन को ही महान च्छती का सामना करना ब्रिटेन को भी बहुत बड़ी च्छती होई थी इसमें 4,45,000 नागर को का काल अबकलित हो गए बात करते हैं जहां तक अमेरिका का संबंद है अमेरिका युद्ध के अंत में कूदा था ना तो उसकी भूमी पर युद्ध लड़ा गया और ना ही उसे भहंकर मंब बरसा का सामना करना पड़ा अता अमेरिका को कोई भिसेश हानी उठानी नहीं पड़ी उल्टे युद्ध के पश्चात मतलब उसके युद्ध के पश्यात उसके उत्पादन में अबूत पूरबदी देखने को मिली किसके अमेरिका और अमेरिका फिर क्या होता एक सकती साली देश बनकर उभरता है जहां तक छोटे-छोटे रास्टों का सम्मन था उन्हें भी अपार छती उठानी पड़ी थी तो ये तो हो गया नुकसान अब बात करेंगे युरोपीय प्रुभुत्य की समाप्ति जो युरोप में प्रुभुत्य था जो राजा महराजों का अस्तफ़ा उसकी समाप्ती देखने को मिली सेकेंड विसुद में ने जिस नूतन युग को जनम दिया भैयुग यूपिय प्रभत्य को समाप्ती का यूग था दुतिय विसुद ने यूपियन सक्तियों को इतना जहंग जोर कर रग दिया था कि युद्ध से पूर्वतक युद्ध विस्व के अनुसासित करने का दाबा करने वाला यूरोप अब समस्या प्रधान यूरोप के रूप में उब रहा था बात करेंगे धुरी राष्टे उन्हें अपना सामराज खो दिया धुरी जो राश्चते उन्हें अपना सामराज खो दिया ब्रेटेन फ्रांस भी सक्ती ही न हो चुके थे ठीके ना यह हो गया अब बात करेंगे तीसरा कारड देखेंगे दो महान सक्तियों का उदै किसका दो महान सक्तियों के उदै के बारे में यूरोप की प्रहु सक्ता बिस्व के राजनितिक रंगमंच पर छड़ होने की नए युगिन में दो महा सक्तियों का आनवा हुआ सैयोक्त राज अमेरिका और रूस ये दो सक्तियां उभर कर आईए रूस की बहुत चती हो चुकी थी ये सेकेंड नंबर का उभरता हुआ और अमेरिका फ़स नंबर का उभरता हुआ देश बन कर आया महा सक्तियों उभर कर आईए बात करेंगे सीत युद्ध का प्रारम किसका सीत युद्ध का प्रारम दूतिय अविस्द में बिटेन फ्रांस और अमेरिका ने रूस के साथ मिलकर धुरी राष्टों का बिरोध किया था इससे ऐसा लगता था कि युद्ध के परश्चात इस मितता पूर ब्याभार में ब्याभार से सांती की स्थापना हो सकेगी ये सीतद का प्रारम हो चुका था मतलब सभी देश क्या रहने लगे फिर मिलने जुलने की सहमती यहाँ पर देखने को मिली समराजबाद और उपनिवेसबाद का बिक्टन हो गया जो समराजबाद अपने समराजबाद का बिस्तार करना उपनिवेसबाद एक दूसरे से ब्यापार करना इसका बिक्टन हो चुका था दूतिय विशुद्ध का यह महात्पूर परड़नाम समराजबाद और उपनिवेस बाद का बिक्टन भी था मित राष्ट ने धुरी राष्टों के बिरोध में केबल सुतंता और आत्मिरवड के सिद्धान्त के आधार परियोद किया था अता युद्ध की समाप्ति के परष्ट समराजबाद एवं उपनिवेस का बिक्टन होना स्वावाभी को चुका था क्योंकि युद्ध में मित राष्ट बिजय हुए थे दोबारा मित राष्ट क्या हो गय थे इसमें बिजी हो चुके थे बिजय हो चुके थे बात करेंगे उपनेवेशों में जन नव जागण उपनेवेश ता उसमें नव जागण का योग देखें मिलता है मतला ब्यापार का नव जागण दोतेविस्त का गंभीर प्रभाव उस उपनेवेश पर पड़ा जो की पश्मी समराज सत्नियों के शिकार थे जापान ने एसिया वालों के लिए एसिया वालों के लिए जो नारा अपने हितों की दिश्टी में दिया था बहर अप्रतेच रूप से भारत और चीन जैसे उपनेवेशों के लिए स्वतन ताका प्रतीग बन चुका था बात करेंगे सात्वा देखो सात्वा मानवता बात देखने को यहां पर मिला बात करेंगे बिस्विद्य के कमजोर राष्ट्यों को समराज बादी शिकन्जों का सिकार होना परता था युद्र के पूर्व एफ़म युद्र के कालमी अल्प संक्यकों के अधिकार को जिस प्रिकार कुछला गया था उससे प्रभावित होकर संयुक्त राष्ट संग के मानवी अधिकारों का एक घोशना पत्र प्रकासित कर मानवता की पत्र का कायम करने के लिए महातिपूर कदम उठाए गए थे बात करेंगे आठवा परड़ाम क्या देखने को मिला बात करें निसस्तिकड के प्रभाव निसस्तिकड मतलब सस्त्र अब नहीं चलाया आएंगे इनका उपयोग नहीं होगा दुतिय बल्डवार के युद्ध अडू बंब के प्रयोग और उसके कई बिसाल कई बिनास लीला ने अंतर राश्टिय जगत के निसस्तिकड का सस्त्र खड़ा कर दिया बात करेंगे पहंतू निसस्तिकड की दसा में रूस और अमेरिका के मद बात करते हैं मतीद के कहड़ निसस्तिकड के लिए किये गए प्रयास कभी समर तक ना हो सके क्योंकि अमेरिका कहता है कि मैं सक् तो इसलिए अभी तक ऐसा कोई कदम कटोर नहीं उठाया गया बात करेंगे प्रादेशिक संगठंग सीथ युद्ध के सीथ दिकी इस्तिक को देखते हुए समराजबादी रूस गैर समराजबादी अमेरिका ने अपने अपने प्रभाव की बद्धी के लिए छेत्रिय प्रसासनी के संगठनों का गठन प्रारम कर दिया इसमें नाटो हो गया बात करते हैं बारसा पैक्ट हो गया सिंटो हो गया बात करेंगे OAS हो गया आदी बिसेश उलिकनी संस्था देखने को मिलती है इस परकार इसपश्ट है कि दुतिय विस्वद ने प्रारम महा युद्ध के सदस्य ही अनेक समस्याइं उत्पन कर दी यह ठीक है कि इस युद्ध के प्रभाव में समराजबादी उपनिवेश प्रभरतियों की समापती में योगदान दिया और एसिया और अफरीका में राश्टे हिलोरों लेने लगी अत्वा इसके परंतु जिस प्रकार एक नए विस्वद का गटन हुआ जिसमें दो महासक्तियों के महासक्तियों के प्रादरुभाव में युद्ध काली ने एकता का बिक्ठन देखने को मिला ठीक है ना तो यहाँ पर हमारा जो कुशन नंबर फूर था वो समापत होता है हमने देखे सेकंड वल्डवार के प्रादर देखे मैं कहा रहा हूँ आपके लिए वीडियो एक बार और वाच करना है जो कि आपको अच्छी प्रकास से समझ में आ जाएं और जो हैडिंग है उसको पी कॉपी पर लिखना है अगर नहीं लिखना है तो पीडियाफ डानलोड आप कर सकते हो आप आप डानलोड कर सकते हो आप आपको फ्री मल जाएंगे पीडियाफ पर कुछ पे करना पर सकता है तो आपको क्या करना है दोनों में से जो अच्छा लगए वहाँ आप डानलोड कर सकते हो और अच्छी परकास से पर सकते हो ठीक है वही चल अगले बढ़ते हैं फाइब कोशन की ओ तो फाइब कोशन देखेंगे राष्ट संग का बिफलता पर लेखिए जो राष्ट संग उससे में बनाय गया था ठीक ना बोडरो बिल संग के द्वारा 14 राष्ट कर से ध्धान जो दिया गया था उसका बिफलता बात करते हैं रोकने अवंपरस पर जगडों को सांती पूर धंग से निप्टाने का लिप्टा कर विस्व सांती बनाय रखने के उद्धे से की गई थी परन्तु यह दुर्भाग पूर्ड रहा कि राष्ट संग अपने इस उद्धे से को पूरा करने में बिफल रहा यह सं से अमेरिका इसका सद्धे से नहीं था बात करते हैं अमेरेका इसका सुनुक्त नहीं था Сं संग के पास अपनी निजी सेना नहीं थी बात करते हैं जिसने वल्प पर यह अपने निन्यों को मनवा शके जिसका प्रीदा कोने अपनी वहेलना शूरू की शवी देशों ने संग गी और अपनी जो भीना थी, उनको भी नकार दिया, जो बरसागी संदी जैसे देश को अपना शंबंद अनुच्षेद करमन्मानी करने लगे और राष्थ संग इस इस्तिति में कुछ नहीं कर सका, इस तरह हम कह सकते है कि समत्राष्ट चिंग की इस दोबलता इस बुरहल इस ही में दोतिए बिर्ष्ट का माद्य प्रस्त्त कर दिया इसके अतिरिक्त सयुक्त राश्ट निसस्तिगर के मुद्दों पर भी विफल देखने को मिला मगर निसस्तिगर मतलब सस्तों का प्रियोग नहों इसमें विफल मच गई और संपूर यूरोपिय देशों का राजितिक बातावड इसके होल में क्या हुआ सामिल हो गया फ्रांस जर्मनी के नंतर भैवीत कर रहा था फ्रांस जर्मनी से नंतर भैवीत हो रहा था तता इसी को ध्यान में रखते रखकर उसने अपने सैन सक्ती में गद्धी कर ली थी बढ़ चड़ कर प्रयास किये थे फ्रांस ने अपनी सेना पर अपनी सेना पर मैगीनो लाइट मैगीनो लाइन मैगीनो लाइन का निर्मार किया था मतलब उसकी जो सीमा हुआ करती थी जर्मनी और फ्रांस की उसकी सीमा को कहते है मेंगpower के लिगा यह कहाँ गया इस इसका निरमार जर्मनी के परशमी सीमा को मजबूत करने के लिए किया गया था तो इस तरकर से हमने देखा किसके बारे में संयुक्त राष्ट की विफलता किसकी संयुक्त संग की संग की राष्ट बाद मनता है संयुक्त संग की विफलता तो यहाँ पर हमारा जो अध्धाय नंबर 6 था जो हमारा अध्धाय नंबर अध्धाय नंबर 6 था उसको second world बारे से कहते हैं स्व्माप्त कर दिया है अब आपको यह वीडियो दो बार वीडियो देखना है ठीक है । पढ़ने के बाद में दो बार वीडियो को देखो अच्छी प्रकास सब कुछ आपको समझ में आएगा ठीक है दोनों की दोनों आपको www.paperhacker.in पर जाना है जो हमारी site है Chrome पर मारोगे site में पहुंच जाओगे 4 semester बटन है उस पर सारे की सारे जो भी 4 semester के सारे है PDF आपको पेकरने पर जाएगी एप आपको free मिल जाएगे जैसा आपको करना है वो download करके आप पर सकते हो ठीके ना चलो वीडियो को यह रहते हैं क्योंकि आज का अध्याय नंबर जो हमारा 6th वो खत्म हो चुका है लास्ट अध्याय रहे गया है जो अपना मिलेगा सहत्रासन ठीके ना बस सहत्रासन को एक वीडियो और बनेगी उसके बाद आपके जो ठीके ना चलो वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना शेर करना चैनल को सस्कार करना बेल एक इनको प्रेश करना जै हिन जै भारत